द्यार्थियों प्यार परी साथ श्रीयकाल आज दे सेशन विज दुहड़ा एकवरी फेर स्वागत है मैं जिस्विंदर कलसी साइंस मिस्ट्रेस सरकारी सीनिय सेकेंडरी स्मार्ट स्कूल हर्शाशीना जिला अम्रे सर्तों आज दुहड़े नाल पार्थ नंबर एक बैलेंसिंग ओफ केमिकल इक्वेशन्स याने की रसायनिक सम्मी करना नू संतुलत करना इस टॉपिक बारे जानकारी देन जा रही हाँ विद्यार्थियों तुसी नौमी क्लास विच तत्ता दे संकीत अते योगिकां दे सूतर लिखने सिखे हन इस जमात विच तुसी ए पड़िया है की रसायनिक सम्मी करन किस नू केहा जान्दा है आज असी पड़ांगे के असंतुलित अते संतुलित रसायनिक सम्मे करन किस नू केंदे हन्द रसायनिक सम्मे करन नू संतुलित करना क्यों जरूरी है अते रसायनिक किरियावा नू संतुलित करना विद्यार्थियों, तुसी ए अरड़ी पढ़िया है कि किसे वी रिसायनिक समेकरन नो लिखन लई असी तत्तां दे संकेत या यौगिकां दे सूतर दी वर्तों करते हां, इस तो अलावा असी कोज जोड़क चिन दी वर्तों भी करते हां, अतेक एरो दी वर्तों भी करते हां. एरो दे खब्बे पास से जो असी लेख दे हां उसनो अभिकारक जा रियक्टेंट्स कहन दे हन अते एरो दे सज्जे पास से जो लिख्या जान्दा है उसनो उतपाद जा प्रोडक्ट्स कहा जान्दा है जे कर रियक्टेंट्स वी एकतों जादा होन ता असी प्लस दा साइन पाके उना नू दर्सा सकते हां अते इसे तरह जदो प्रोडक्ट्स दा नंबर वी एकतों जादा होवेगा ता उना नू वी असी प्लस साइन नाल दर्सा सकते हां जिस्तरा के तुसी ऐग दो उदारना राही एस गालनों समझ सक्दे हो। विद्यार्थियो की तुसी दा सक्दे हो की एना रसायनिक समी करना वेच तीर दे खब्बे अते सज्जे पासे हार तत्तां दे परमानुआ दी संख्या ब्राबर है। हार एक समी करन नू त्यान नाल देखो। इसे तरा तुसी एस सुदारन वेच वी परमानुआ दी गिंती देखो। एस वेच वी रियक्टन्स अते प्रोडक्ट्स वेच परमानुआ दी गिंती ब्राबर नई है। इस उदारन वेच वी तुसी रियक्टन्स अते प्रोडक्ट्स वाली साइड हार एक परमानुदी गिंती देखो। इस वेच वी परमानुआ दी गिंती ब्राबर नई है। सिरफ हाइड्रोजन दे परमानुदोनों पासे ब्राबर हान। इस उदारन वेच वी तुसी देख सकते हो कि कोज परमानुआ दी गिंती ब्राबर है अते कोज परमानुआ दी गिंती ब्राबर नई है। जिसतरा के सोडियम दे परमानु रियक्टेंट वाली साइड एक है अते प्रोड़क्ट वाली साइड दू हान। ओक्सीजन दी गिंती ब्राबर है। हाइड्रोजन दी गिंती रियक्टेंट वाली साइड तिन है अते प्रोड़क्ट वाली साइड दू है। अते सल्फर दे पर्माणू दोने पासे बराबर हानौ। विद्यार्थियों, तुसी ए सार्यां उदारना विच नोट कीता की रियक्टेंट्स वाली साइड अते प्रोड़क्ट्स वाली साइड तत्ता दे पर्माणूआ दी गिंती बराबर नई सी। जे कर किसी रिसायनिक समीकरण विच दो में पासे हर तत दे पर्माणूआ दी संक्या बराबर नई हुंदी, ता इसनों असंतुलित रिसायनिक समीकरण जाँ पिंजर जाँ करंग रिसायनिक समीकरण केहा जन्दा है। पावे के कोज तत्तां दे परमाणू बराबर वी सन पर सारे तत्तां दे परमाणू बराबर ना होन करके इसनू असंतुलित व्यसायनेक समेकरन ही केहा जायेगा. A chemical equation in which the number of atoms of each element of all reactants and products is not equal, it is called as unbalanced or skeletal equation. संतुलित व्यसायनेक समेकरन की हुंदा है? What is a balanced chemical equation? जेस व्यसायनेक समेकरन विच दोवें पास से हर तत्त दे परमाणू दी संख्या बराबर हुंदी है, उसनू संतुलित व्यसायनेक समेकरन केहा जान्दा है. A chemical equation in which the number of atoms of each element of both reactants and products are equal is called as balanced chemical equation. किसे वी रिसायनेक समेकरन विच दोवें पास समेकरन केहा जरूरी हुंदा है? पाव अभिकार का दा पुंज उत्पादा दे पुंज दे बराबर हुंदा है, यानि कि mass of reactants is equal to mass of products. दूजे शब्दा विच रिसायनेक किर्या दे पहला अते अंत विच हर तत्ता दे पर्मानुआ दी संख्या समान रेंदी है. पुंज ता ही बराबर हुंदा है, जे कर पर्मानुआ दी गिंती दोवें पास से बराबर होवे. किसे वी रिसायनेक समिकरन नू संतुलत करन विले कुझ महत्तव पूरण गल्ला अपनावनिया पहला है? वो की की है? नंबर एक ते रिसायनेक समिकरन नू संतुलत करन लई सबतों छोटी पूरण संक्या दे कुनांग दा उपयोग दीता जानदा है. एस विधी नू हिट एंड ट्रायल विधी आगदे हन. सौक लई सबतों वद्ध परमाणुआं वाले योगिक नू सबतों पहला संतुलत करों पावें के ओ अभिकारक होवे जां उत्पाद. इस योगिक विच सबतों वद्ध परमाणुआं वाले तात्त चुनों. नमबर तिन. रसाइनिक के रिया विच शामल तत्ता अते योगिकां दे सूतर नहीं बदलने. किसे वी रसाइनिक समिकरन नू संतुलत करन विले कुछ नमबर्स दी वर्तों कीती जांदी है. इना नमबर्स नू हमेशा तात जां योगिक दे सूतर दे खब्बे पासे ही लिख्या जांदा है. उदारन वज्जों. जदों मेगनीशियम ऑक्सिजन नाल किरिया करके मेगनीशियम ऑक्साइड बनाँदा है. ता इस नू इस तरह दे समीकरन दे रूप वेच लिख्या जांदा है. तुसी देख सकते हो कि जदों इस समीकरन नू संतुलत किता गया है. ता असी दो नंबर जड़े हन वो यूज किते हन. जड़े के योगिक दे सूतर दे खब्बे पासे ही लिखे गये हन. अते रियाक्टेंट वाली साइड वी मेगनीशियम दे खब्बे पासे ही दो नू लिख्या गया है. किसे वी रिसायनिक समीकरन नू बैलन्स करनतों पहला सानों उस वेच मजूद रियाक्टेंट्स अते प्रोडक्ट्स दोना दे वेच परमानुआं दी गिंती पता होनी बहुत ज़रूरी है. जिस तरह के तुसी देख सकते हो जेकर साड़े कोल यौगिक है CO2 ता इस विच कारबंदा एक परमानू है आक्सीजन दे दो परमानू हुन देहान. पर बैलन्स करदे समय जेकर सानू दो नंबर दी वर्तों करनी पए ता असी यौगिक दे लेफ्ट हैंड साइड ही उस नंबर नू दरसावांगे. जिदे नल उस यौगिक दा फॉर्मूला चेंज नहीं होवेगा जो की असी के से हालत विच नहीं कर सकते. दूसरी गल ए है कि जड़ावी नंबर तुसी लिख्या होवेगा ओहो उस यौगिक दे सारे परमाणूआ लई सान्जा हुन्दा है. अते इस तरह उस यौगिक दे परमाणूआ दी कैलकुलेशन असी इस तरह कर सकते हां. कारबन दे दो परमाणू अते ओक्सीजन दे इस के स्विच दो गुणा दो चार परमाणू होणगे. इस गालनू असी एक होर उदारन नाल समझ सकते हां. जिस तरह के साडे कोल एक यौगिक है फेरसलफेट जिस दा सूतर है FESO4. जे कर असी इस विच परमाणूँआं दी गन्ना करिये ता Fe एक परमाणू, S एक परमाणू, ऑक्सीजन दे चार परमाणू होणदे हां. पर बैलन्स कर दे समय जे कर सानों दो फेरसलफेट दे अनू दर्साने होन ता असी दो इस दे खब्बे पासे ही लिखांगे अते ए दो यौगिक दे सारे परमाणूआं लई सांजा है. सो इस विच असी परमाणूआं दी गिंती इस तरह कैलकुलेट कर सकते हां. आयरन दो परमाणू, सलफर दो परमाणू, ऑक्सीजन जेडे के पहला चार सन उदे नाल असी दो नू गुणा करके कैलकुलेट कर सकते हां की होन ऑक्सीजन दे आठ परमाणू हां. विद्यार्थियों कई बार विसायनिक सम्मी करना दे विच सानू कोज योगिक इस तरह देवी देखनू मिलनगे जिन्ना विच बहु पर्माणमी आयन होन। जिस तरह के तुसी एसुधारन विच भेग सकते हो MGOH2 इस योगिक विच ब्रैकेट दी वर्तों किती गई है अते ब्रैकेट दे बाहर दो लिखिया है। इथे समझन दी लोड है कि ए दो जड़ा ब्रैकेट दे बाहर है ए ब्रैकेट दे अंदर पए पर्माणूआ लई सांजा है। इस केस विच असी पर्माणूआ दी गण्ना इस तरह कर सकते हां कि मेगनेशियम एक पर्माणू, आकसीजन दो पर्माणू, हाइडरोजन दे दो पर्माणू मजूद हान। बैलन्स करते समय जए करसान नों मेगनेशियम हाइडरोकसाइड दे लेफ्ट एंड साइड दो लिखना पेंदा है। ता ओस केस विच यह दो पूरे योगिक दे पर्माणूआ लई सांजा है। सो पोसादार ते मेगनेशियम दे किन्ने पर्माणू हो जानगे। दो आकसीजन दे पहला दो पर्माणू सान पर होन क्योंकि दो जड़ा लेफ्ट एंड साइड ते है असी उसनों भी इंक्लूड करना है। सो होन आकसीजन दे दो गुणा दो चार पर्माणू दिखे जानगे। अते इसे तरा हाइडरोजन दे पहला दो पर्माणू सान पर होन दो गुणा दो चार पर्माणू दिखे जानगे। सो इस तरह तुसी इना दी गन्णा कर सकते हो जो की एक रसायनिक समिकरण विच लिखने बहुत जरूरी हान। इस पॉइंट नो असी एक होर पुदारन रही समझ सकते हां। जिस तरह के एक होर बहु पर्मानवी आयन वाला यौगिक है अमोनियम सलफेट। इस विच भी ब्रैकेट दी वर्तों किती गई है यति ब्रैकेट दे बाहर दो लिख्या होया है। इस दो जड़ा है ब्रैकेट दे अंदर पर्मानुआ लई सांजा है। उससा अबनल इस केस विच नाइट्रोजन दे दो पर्मानुभानुः हाइड्रोजन दे 4,2 अठ़ पर्मानुभानुः सल्पर दा एक पर्मानु है अते ऑक्सिजन दे 4पर्मानुभानुः बैलन्स करदे समय जे करसानों अमोनियम सलफेट दे लेफ्ट एंड साइड दो लिखना पैंदा है ता उस केस विच ए दो सारे परमानुआ लई सांजा है उस केस विच नाइट्रोजन दे कुल परमानुँ दो गुणा दो चार होनगे हाइडरोजन दे चार गुणा दो गुणा दो सोला परमानुँ होनगे सलफर दे परमानुआ वेच की तबदीली आएगी क्योंकि ए दो जड़ा है ए सारे परमानुआ लई सांजा सी इस करके होन सलफर दे असी दो परमानुँ लिखांगे अते आकसीजन दे चार परमानुँ पहला सांज अते दो दे नाल गुणा करके होन असी इस दे आठ परमानुँ लिखांगे विद्यार्थियों कई वार रिसायनेक समी करन बैलन्स करन समय असी देखते हां कि एक ही तक एक ही पास से एक जां दो वारी जां तिन वारी वी रपीट हो सक्दा है इस केस विच असी रियक्टेंट्स अते प्रोडक्ट्स वाली साइड परमानुआ दी गन्ना किस तरह कर सकते हां आओ देखिए जिस तरह के तुसी देख सकते हो इस एक्वेशन विच रियक्टेंट वाली साइड आयरन दे दो परमानुँआन सल्फर दे दो परमानुआन आ प्रोडक्ट्स वाली साइट देखिए तां आयरन दे दो परमाणू ही हन पर सल्फर दे परमाणू दो जगा हन एक सल्फर डायकसाइट दे विच है अते एक सल्फर ट्रायकसाइट एसो थी दे विच भी मजूद है सो ओसे साब नाल सल्फर दे कोल परमाणू एक जमा एक पाव दो परमाणू होनगे इसे तरह आकसिजन दे परमाणू तिन जगा मजूद हन अते इस तरह असी लेख सकते हां कि आकसिजन दे तिन जमा दो जमा तिन कोल आठ परमाणू हन जिस तरह के तुसी देख्या कि एस एक्वेशन दे विच रियक्टेंट्स अते प्रोड़क्ट्स वाली साइड हार एक तात दे परमानुआ दी गिन्पी बराबर है इस करके इस तरह दे समीकरना नों बैलेंस्ट केमिकल एक्वेशन यां संतुलत रसाइनिक समीकरन केहा जान्दा है होन तुसी इस उदारन नों देखो टेबल विच तुसी देख सकते हो कि N अते H दे परमानुआ दे विच अंतर है अंतर सिरफ एक परमानुदा है क्योंकि ए बहुत ही सिंपल एक्वेशन है इस विच N अते H दोना विचों किसे नों भी पहला बैलेंस करन दी कोशिश कर सकते हां प्रोड़क्ट वाली साइड N एक है अते रियक्टेंट वाली साइड दो है याद रखो कि असी N नों बैलेंस करन लई प्रोड़क्ट वाली साइड N to H3 नहीं लिखना है क्योंकि असी किसे योगिक दा सूत्तर चेंज नहीं कर सकते इस एक्वेशन विच N है त्री दे लेफ्ट साइड दो लिखन नाल N ता दोनु साइड तो बैलेंस हो गया पर H दे परमानू हुन प्रोड़क्ट वाली साइड 6 हो गये क्योंकि प्रोड़क्ट वाली साइड H पहला तीन सी पर दो लिखन नाल H 2 गुणा तेन टोटल 6 हो गये हान हुन 6 हाइड्रोजन बैलेंस करन लई साननों रियक्टेंट वाली साइड H to the left साइड तेन लिखना पवेगा ता की तेन गुणा दो 6 हो जावे इस तरह असी इस एक्वेशन नो हिट एन ट्रायल मेथड नाल बैलेंस कीता विद्यार्थियो एस सुदारन वेच तुसी देख सकते हो कि हाइड्रोजन दे परमानून चाड़ के आयरन अते ओक्सिजन दोनों साइड बराबर नहीं हान इस तरह दियाँ एक्वेशन विच असी देखांगे कि साबतों ज्यादा परमानून वाला योगिक केड़ा है जीहां विद्यार्थियो F3O4 साबतों ज्यादा परमानून वाला योगिक है इस योगिक विच साबतों ज्यादा परमानून वाला तात लब्बो जी हाँ विद्यार्थियो इहे ऑक्सिजन है होन तुसी नोट करो की रियक्टेंट वाली साइड ऑक्सिजन एक है अते प्रोड़क्ट वाली साइड चार सो असी रियक्टेंट वाली साइड ही चार लिक सकते हां इस तरह करन नाल ऑक्सिजन ता बैलन्स हो गया पर हान बैलन्स हो गया हुन रियक्टेंट वाली साइड ह किन्ना हो गया जी हां 4 गुणा दो 8 सो सानु प्रोड़क्ट वली साइड H2 दे लेफ्ट साइड 4 लिखना पवेगा ता जो 4 गुणा 2 बराब्बर 8 हो जावे अते H दे परमाणू 2 साइड बराब्बर हो जान। हुन आईरन क्योंकि प्रोड़क्ट वली साइड तिन है इस करके रियक्टेंट वली साइड असी आईरन दे लेफ्ट साइड तिन लिख सकते हां। इस तरह एक्वेशन नो असी बैलन्स कीता। इक होर उदारन करते हां। इस आन्बैलेंस्ट एक्वेशन विच तुसी देख सकते हो के सोडियम अते हाइड्रोजन दे परमाणूंद विच अंतर है अते अंतर वी एक परमाणूदा है। इस विच असी रियक्टेंट वली साइड सोडियम दे एक परमाणूनू पहला बैलन्स कर सकते हां। किस तरह जी हां विद्यार्थियों। NaOH दे लेफ्ट साइड दो लिखके। इस तरह करन नाल सोडियम तां दोन्नों साइड बैलन्स हो गया पार H दे परमाणूंद विच फर्क आ गया। H दे परमाणूं होन्न रियक्टेंट वली साइड दो जमा दो चार हां अते प्रोडक्ट वली साइड दो हां। So, असे प्रोडक्ट वली साइड H to O दे लेफ्ट साइड दो लेखके H नू बैलन्स कर सकते हां। एवदारन बहु परमाण मी आयन दी है। देख सकते हो के सिर्फ केल्शियम नू चड़के बाकी सारे परमाणूं अन बैलन्स ठान। अते अंतर सिरफ एक दा है। असी फिर हेट अन ट्रायल विदी नाल CL नू पहला बैलन्स कर सकते हां क्योंकि एहे सरल योगिक HCL दा पार्ट है। असी CL नू बैलन्स करन लई रियक्टेंट वाली साइड HCL दे लेफ्ट साइड दो लिख दिता। इस तरह करन नाल रियक्टेंट वाली साइड H दी गिंती टोटल चार हो गई। क्योंकि प्रोड़क्ट वाली साइड H2 है असी H2O दे लेफ्ट साइड दो लिख के H4 कर सकते हां। बाकी सारे परमानों अल्रेडी बैलन्स हां। इस तरह on the whole एक्वेशन हुन बैलन्स है। विद्यार्थियों आज असी पड़िया संतुलत रसायनिक समीकरन विच अभिकार का अते उत्पादां दे परमानों दी संख्या बराबर हुन दी है। असंतुलत रसायनिक समीकरन विच अभिकार का अते उत्पादां दे परमानों दी संख्या बराबर नहीं हुन दी। किसे वी संतुलत रसायनिक समीकरन उपर पोंजदा सुरख्यन नियम लागू हुन दा है। असंतुलत रसायनिक समीकरन नों पिंजर जां करांग रसायनिक समीकरन वी कहा जांदा है। रसायनिक समीकरन नों संतुलत करन विले तात जां योगिक दे सूतर नहीं बदले जांदे। विद्यार्थियों होन कुझ दुहराई लई प्रशन। दितियां गईयां रसायनिक समीकरना नों संतुलत करो। इना समीकरना नों अपनिया कापियां विच नोट करो अते इना नों तुसी हल करना है। आज दा टॉपिक एक्जाम पॉइंट आफ यू नाल भी बहुत महत पूरण है। अते इस लई बहुत रिटन प्रैक्टिस दी लोड हुन दी है। तुसी इस दी खूब रिटन प्रैक्टिस करनी है। मैंनों उमीद है कि तुसी आज दा टॉपिक चंगी तरह समझन दी कोशिश कीती है। इसे तरह मेनत अते लगन नाल तित्ता होया काम कारदे रहो। शोब इशामा तानवार्द।